हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं आपके साथ बहुत ही चटपटी सी रेसिपी लेके आई हूँ। जब कभी आपके घर पे कोई रही सब्जी ना हो तो आप इस रेसिपी को बना के आप अपने खाने में और और भी ज़्यादा स्वाद बढ़ा सकते हैं। तो आज मैं तड़के वाले दही आपको बनाने बताऊंगी और ये रायते का भी काम करता है। अगर आपके घर पे कोई गेस्ट आ जाए तो भी आप इसे आप दे सकते हैं और बहुत ही डिलीशियस लगता है। तो यहाँ पे मैंने एक बाउल दही ले लिया है और दही खट्टा ना हो इस बात का बिल्कुल रखें ध्यान। अगर दही खट्टा होगा तो ये तड़के वाला दही बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। और अब इसे मैं एक विस्कर से अच्छे से हम मिला लूँगी ताकि इसमें गुलटियाँ ना रहे, बहुत ही स्मूथ हमारा दही हो। तो ये हम मिला लेते हैं। अगर ये वीडियो और ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर ज़रूर करें और पहली बार आए तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए हमारा कितना सा स्मूथ हो गया है। और यहाँ पे पैन में मैंने दो चम्मच ऑयल ले लिया है और गरम हो चुका। और यहाँ पे मैंने डाल दिया है हाफ स्पून राई और हाफ स्पून जीरा। जो मैं तड़का आपको बता रही हूँ आप उस मेथड से बनाएंगे तो आपका बहुत ही डिलीशियस ये दही वाले तड़के बन के रेडी होंगे। और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ मैंने बारीक चॉप कर लिया है। दो हरी मिर्च आप कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। और यहाँ पे मैंने आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट कर लिया है और दो लाल मिर्च, यानी कि दही तड़के वाला है तो लाल मिर्च ऑब्वियसली होना ही चाहिए। मतलब अगर समूचा रहता तो कड़वा तो होता नहीं था, लेकिन देखने में अच्छा लगता है। और इसे मैं चला लूँगी। अब मैं डालूँगी एक बारीक कटा हुआ प्याज और इसे तब तक भूनेंगे जब तक बढ़िया गोल्डन कलर में हो ना जाए। तो यही देखिए हमारा प्याज गोल्डन कलर में हो चुका है। अब यहाँ पे मैं मसाले ऐड करूँगी। तो यहाँ पे वन फोर्थ स्पून हल्दी, हाफ स्पून कश्मीरी मिर्च, मिर्च कड़वा नहीं होता है, और वन फोर्थ स्पून धनिया, और इन सबको अच्छे से मिला लूँगी। और फिर जो हमारा ये मतलब लो फ्लेम करके ये तड़के को ठंडा कर लेना है और तब इस प्रोसेस में मैं अपने दही को इसमें ऐड करूँगी ताकि ठंडा ठंडा अच्छे से मिक्स हो जाए और हमारा दही फटे नहीं। तो इस बात का बिल्कुल आप ध्यान रखिए और एक विस्कर से या कलछी से आप मिलाते जाइए। तो ये देखिए हमारा लगभग ये तड़के वाला दही यम्मी सा बन के रेडी हो चुका है। और यहाँ पे नमक हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग जैसा आप खाते हैं, और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। और फिर बढ़िया फ्रेश फ्रेश हरी धनिया डालेंगे और इसे मैं सर्विंग बाउल में आपको सर्व करके बताऊंगी। तो आपको ये देख के कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा यमी लगा, इसलिए मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो आप भी बना के मुझे बताएं कि ये तड़के वाला दही आपको कैसा लगा। आप अपने घर पे या अपने गेस्ट को भी दे सकते हैं और ये, ये रेसिपी उन्हें बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। और ये देखिए मैं ऊपर से क्रीम डाल दी हूँ। तो आप इस रेसिपी के साथ एंजॉय करें। तब तक के लिए बाय बाय।